गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, हम कविता दस सीखो का अभ्यास कर रहे थे। कुछ पंक्तियाँ का हमने अभ्यास किया और कुछ पंक्तियाँ अभी बाकी है, जिसका अभ्यास हम आज करेंगे। तो आप सब तैयार हैं ना? तो चलो हम जो पंक्तियाँ बाकी है उसे समझते हैं। पहले हम इस कविता को गाते हैं। फूलों से नित हंसना सीखो, भंवरों से नित गाना, तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीस झुकाना। सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना, दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। मछली से सीखो स्वदेश के लिए तड़प कर मरना, पतझड़ के पेड़ों से सीखो दुख में धीरज धरना। दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना, पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना, और धुएँ से सीखो हरदम ऊंचे ही पर चढ़ना। मछली से सीखो स्वदेश के लिए तड़प कर मरना, पतझड़ के पेड़ों से सीखो दुख में धीरज धरना। तो मित्रों, मछली के पास से हमें क्या सीखना है? मछली जिस तरह तड़प तड़प कर मरती है, तो हमें अपने देश के लिए जीना चाहिए। अपने देश के लिए चाहे हमें जान भी क्यों ना देनी पड़े, तो हमें पीछे हटना नहीं चाहिए। हमें अपने देश के लिए, स्वदेश के लिए जीना चाहिए। पतझड़ के पेड़ों से सीखो दुख में धीरज धरना। पतझड़ यानी पतझड़ यानी कि पत्ते झड़ने की ઋતુ। ગુજરાતીમાં એને પાનખર કહેવાય. આ ઋતુમાં પાન ખૂબ જ ખરે છે.
पतझड़ के पेड़ों से हमें क्या सीख मिलती है? पतझड़ के पेड़ों से हमें सीख मिलती है कि दुख में भी हमें धीरज धरना चाहिए। अगर हमारे पर कोई मुसीबत आ जाती है तो हमें दुखी होकर बैठ जाना नहीं चाहिए। हमें उसका धीरज से, धीरज यानी कि धैर्य से उसका सामना करना चाहिए। हमें दुखी होना नहीं चाहिए। मित्रों, इस पंक्ति से हमें सीख मिलती है कि जिस तरह मछली पानी से प्यार करती है, उसी तरह हमें भी अपने देश से प्यार करना चाहिए। हमें दुख में धीरज खोनी नहीं चाहिए। हमें दुख में हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना, पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। दीपक, दीपक यानी दिया। तो दीपक से हमें क्या सीखना है? दीपक से हमें जितना हो सके उतना अंधेरा दूर करना है। अंधेरा दूर करना यानी कि जो हमारे में अज्ञानता है वो अज्ञानता को दूर करना है। हमारे में जो अज्ञानता है वो अज्ञानता के अंधकार को दूर करके ज्ञान का प्रकाश लाना है, यह हमें सीखना है। पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। पृथ्वी, पृथ्वी यानी धरा। पृथ्वी से हमें क्या सीखना है? पृथ्वी से हमें प्राणियों की सच्ची सेवा कैसे की जाती है यह हमें सीखना है। प्राणियों के प्रति हमारे मन में कैसा भाव रखना चाहिए यह हमें सीखना है। जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना, और धुएं से सीखो हरदम ऊंचे ही पर चढ़ना। जलधारा, जलधारा यानी पानी की धारा, पानी का प्रवाह। तो जलधारा से हमें क्या सीखना चाहिए? जिस तरह नदी का पानी आगे ही बढ़ता ही रहता है, उसी तरह हमें भी जीवन में आगे बढ़ते ही रहना चाहिए। चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ क्यों ना आए, हमें रुकना नहीं चाहिए।
जीवन के पथ पर आगे ही बढ़ते रहना चाहिए। जीवन के पथ पर यानी कि जीवन के मार्ग पर हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। और धुएँ से सीखो हरदम ऊँचे ही पर चढ़ना। जिस तरह धुआँ ऊपर ही ऊपर बढ़ता रहता है, उसी तरह हमें भी उसी ही ऊंचाई पर बढ़ते रहना चाहिए। हमें धुएँ से सीखना चाहिए जीवन में हमेशा उन्नति करना, जीवन में आगे बढ़ने की सीख हमें मिलती है। मित्रों, इस कविता में प्रकृति के कई तत्वों की बात की गई है, जैसे कि फूल, भंवरा, तरु, हवा, दूध, पानी, सूरज, लता, पेड़, मछली, पृथ्वी, जलधारा, धुआँ आदि तत्वों की बात इस कविता में की गई है। इन सारे तत्वों में से हमें बहुत सारी सीख मिल गई है, मिल गई है ना? तो अब हमें हमारे आसपास जो तत्व है उसमें से भी कुछ सीख लेनी है। हमारे आसपास भी ऐसे कई सारे तत्व हैं, जैसे कि धरती, आकाश, चंद्र, पत्थर, पर्वत, पशु पक्षी, नदी, समुद्र, झरना आदि। इन सब तत्वों में से हमें कुछ न कुछ तो सीख मिलती है, सिर्फ हमें उसे समझना है। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको कविता दस सीखो समझ में आ गई होगी। फ्रेंड्स, इस कविता को आप बार-बार पठन करेंगे और समझेंगे। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आओ।